Assalamu alaikum students and welcome to my YouTube channel The Observation and today I am gonna teach you, today I am gonna tell you something about present simple tense students, students, when you start English or English, you start to learn more about present tense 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 we have 12 tense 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 तो इस पे जब भी आप अंग्रेजी सीखना शुरू कर रहे हैं तो फोकस बहुत जारा करना चाहिए क्योंकि जब तक आपकी कमांड जो है वो टैंस पे नहीं होगी आपको इंगलिज बोलने में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा आज मैं आपको बता रहा हूँ प्रेजेंट सिंपल टेंस वो होते हैं अगर उनको उर्दू में कोई सेंटेंस बोला जाए तो जो ता है ती है या ते है पे खतम होते हैं किसी हद तक यह लॉजिक बिल्कुल ठीक है मगर कुछ सेंटेंस प्रेजेंस सिंपल में ऐसे भी होते हैं जो ता है ते है या ती है खत्म नहीं होते अगर आप इस लोजिक को लेके चलेंगे कि जो सेंटेंस था है या तेहे पर खत्म होगा तो आप जो है वो मिजगाइड हो सकते हैं तो अब मैं आपको बतातौ को प्रेजेट सिंपल की डेफिनेशन किया है तो प्रेजेट तो यह पांच चीज़े होती है जो प्रेजेंट सिंपल के अंदर आते हैं अगर इन पांच चीजों से डिलेटिट कोई भी जुमला आ रहा है तो वो प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है तो एक एक करके मैं आपको यह सब बताऊंगा सबसे पहले आता है रिपीड एक्शन तो रिपीड एक्शन क्या होते है रिपीड एक्शन जैसे के नाम से ही जाहिर है कोई ऐसा एक्शन जो बार बार होता है दा एक्शन विच टेक्स प्लेस अगेन अगेन और रिपीटिड ली यानि हमारा कोई भी ऐसा एक्शन जो हम बार बार करते हैं मिसाल के तोर पे अगर मैं आपसे बोलूं कि मैं पिज़ा खाता हूँ I eat पिज़ा तो मैं आपसे ये नहीं कह रहा हर्गे ये नहीं कह रहा कि मैंने कल रात पिज़ा खाया या कोई ऐसी पार्टी का दिकर नहीं कर रहा कि कल रात मैं कहीं गया था और मैंने पिज़ा खाया मैं आपसे कह रहा हूँ कि मैं पिज़ा खाता हूँ I eat पिज़ा it means ये मेरा क्या है repeated action है अब वो पिज़ा में हो सकता है कि हफ़ते में दो बार खाता हूँ या हो सकता है कि महीने में दो बार खाता हूँ या साल में 3-4 दफार खाता हूँ लेकिन है क्या मेरा ये repeated action है यानि मैं अक्सर खाता हूँ तो it is called repeated action तो आई ये white board पे इसकी example भी देखते हैं किस तरीके से हैं अच्छा अब एक चीज़ और पहले बता दूँ आपको कि इसका जो formula होता है present simple tense का वो होता है subject plus verb की first form और plus object स्थीके ये बहुत ही आसान formula है subject verb की first form plus object for example मैंने अभी example देथी I eat pizza तो I हो गया subject यानि मैं और eat हो गया मेरा action verb और उसकी first form eat हो गई और इसी तरह object क्या था pizza था मैं क्या खाता हूँ pizza खाता हूँ white board पे हम इसकी example देखते हैं लिखा हुआ है I offer prayer मैं नमाज पढ़ता हूँ या नमाज अज़ा करता हूँ I offer prayer ये मेरा repeat action है मैं यखिना आपसे ये नहीं कह रहा कि आज सुबा मैंने नमाज पढ़ी कल मैंने नमाज पढ़ी कल मैं पढ़ूँगा मैं कह रहा हूँ कि मैं नमाज पढ़ता हूँ यानि कि मेरा क्या है तो present simple के जो helping verb हैं वो है do and does दो helping verb हैं और एक चीज जो आपको एक अपनी जहन में रखनी है वो यह है कि present simple tense का जो affirmative sentence होता है यानि सादा जुमला ना मैं ये करता हूँ मैं ये खाता हूँ मैं वहाँ जाता हूँ इसमें इसका helping verb नहीं आएगा तीकर इसका helping verb जो है वो कौन से sentence में आएगा वो उसके negative sentence में और interrogative sentence में आएगा यानि इंकारिया sentence जिसमें मैं इंकार कर रहा हूँ के वहाँ नहीं जाता मैं ये नहीं खाता और या फिर मैं सवाल पूछ रहा हूँ क्या वो वहाँ जाता है क्या मैं वहाँ जाता हूँ क्या मैं ये खाता हूँ इस तरीके sentence में do और does का इस्तमाल होगा था यह आप वाइट बोर्ट पे एकसी example देखते हैं पहला sentence लिखा हुआ है I offer prayer यानि के मैं नमाज पढ़ता हूँ तो यह साधा जुमला था affirmative था तो देखें इसमें ना do का इस्तमाल हुआ है ना dusk का इस्तमाल हुआ है और है क्या यह मेरा repeated action के बारे में मैं बता रहा हूँ आपको ना आपको मैंने 5 चीज़े बताएं थी उसमें सबसे पहला repeated action उसके बारे में मैं अभी आपको बता रहा हूँ अच्छा अब अगर इसका negative sentence बनाएं तो आप देख सकते हैं यहां लिखा हुआ है I do not offer prayer I do not offer prayer मैं नमाज नहीं पढ़ता मैं नमाज भड़ता तो आपने देखा कि I के बाद not से पहले do आ गया यानि यह helping verb कौन सा लगा do लगा इसी तरह अगर आप जो हैं तीसा sentence देखते हैं जो के सवाल या interrogative sentence है तो उसमें हम बोलेंगे do I offer prayer क्या मैं नमाज पढ़ता हूँ तो क्या हुआ कि helping verb जब भी सवाल पुछेंगे यह हर sentence होता है कि जब भी सवाल पुछना होता है तो जो helping verb होता है वो सबसे पहले आ जाता है helping verb से ही जो है इसका आगाद होता है do I offer prayer क्या मैं नमाज पढ़ता हूँ और आपने देखा कि इसके आगे question mark भी लगवा है क्योंकि यह एक सवाल है अच्छा दूसरी चीज़ जो वो पहले भी बना चुका हूँ अगर आप देखें तो ज़्यादा अच्छा होगा एक मैं s और es का स्वाल जो है उस पर मना चुका हूँ और एक first second third person pronoun पे भी मैं वीडियो मना चुका हूँ तो वो अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा अच् वी यू दे या कोई भी दो नाम हमारे पास आते हैं तो क्या होगा कि जो भी हम वर्ब लगा रहे हैं वो उसके साथ es का इजाफा नहीं होगा देखें अब यह लिखा हूँ आई वी यू दे और दो नाम लिखें अली एंड असर तो इधर हमने आई रग दिया तो क्या आई ओफर प्रेयर अब इस ब्लॉक में जो आपने देखना है आई भी यू दे इन में से कोई भी रग दें इधर वी रग दें इधर यू रग दें इधर दे रग दें तो सेंटेंस इसी तरह होगा फोर एक्जैंपल वी रखके देखें तो हो जाएगा कि मैं इसकी जगा लिखी देता हूँ फॉर एक्जैंपल यहां पर आप लिख दें वी ओफर प्रेयर तो यह सेंटेंस देखें इसी तरह कि हम नमाज पढ़ते हैं इसी तरह हां इसका नेगेटिस क्या बन जाएगा वी डू नौट ऑफर प्रेयर हम नमाज नहीं पढ़ते और इसी तरह इसका अगर interrogative बनाना हो तो वो हो जाएगा do we offer prayer क्या हम नमाज पढ़ते हैं क्या हम नमाज पढ़ते हैं और अब यह दूसरे ब्लॉक में आप देखें क्या लिखा हुआ यह लिखे में third person singular यानि he, she, it या कोई एक नाम अब अगर इन में से कुछ हम subject में put कर देते हैं तो क्या हो होगा for example मैं he put कर देता हूं वी की जाएगा तो जैसे ही यहां पर he put होगा तो offer के साथ या वर्प के साथ as का इजाफा हो जाएगा तो इसके साथ as का इसाफा हो जाएगा तो बोलेंगे he offers prayer वो नमाज अदा करता है या वो नमाज पढ़ता है इसी तरहां इसमें क्या होगा ही और do के साथ as का इजाफा यहां पर हो जाएगा he does not offer prayer वो नमाज नहीं पढ़ता है इसी तरहां सवाल जब करेंगे क्या वो नमाज पढ़ता है तो यह does से शुरू हो जाएगा does he offer prayer क्या वो नमाज पढ़ता है तो यह हमारे थे repeat action जब भी third person singular का use होगा तो एक तो यह काम याद आप हमेशा याद रखीगा कि subject के बाद जो verb आ रहा है उसमें as या es का इजाफा होगा और negative और interrogative sentence जब बनाएंगे तो उसमें does आएगा for example जैसे अभी हमने अगर हम बोलें कि वो पिजा खाता है तो बोलेंगे he eats पिजा और अगर बोलें कि वो पिजा नहीं खाता तो हम बोलेंगे he does not eat फिजा और क्या वो पिजा खाता है does he eat फिजा तो ये जो अभी मैंने आपके सामने example पेश की ये सब थी repeated action की मैं समझता हूँ कि आपके समझ में आ गया होगा repeated action क्या होता है वो action जो बार-बार हम करते हैं जो हमारा routine होता है जो हमारी habit होती है तो repeated action के बाद जो हमारे पास आती है वो आती है feelings आएए देखते हैं कि feelings में क्या होता है जी students जब feelings की हम बात करते हैं तो हमारे पास चार चीज़े आ जाती है वो है likes, dislikes, emotions and desires अब देखें इसका जो formula होता है इससे पहले जो हम repeated action की बात कर रहे थे इसका formula भी वो ही है subject है, verb की first form है और object है लेकिन अब इसको समझने ही कोईश करिएगा कि for example मैं कहता हूँ I respect my parents मैं अपने parents की इज़त करता हूँ वो ही बिल्कुल formula subject है, subject के बाद verb है, verb के बाद object है लेकिन ये repeated action से किस तरह अलग है और क्यों इसको हमने feelings के अंदर डाला गया इस sentence को, ये चीज़ समझने वाली है, देखें जब हम कह रहे थे कि I offer prayer मैं नमाज पढ़ता हूँ तो वो मेरा action था, repeat action था अब इधर मैं कह रहा हूँ कि I respect my parents मैं अपने parents की इज़त करता हूँ तो अब क्या मैं ये कह सकता हूँ कि मैं अपने parents की दिन में दो दफ़ा इज़त करता हूँ ऐसा नहीं कह सकते हैं, मैं हफते में दो बार अपने वालदेन की इज़त करता हूँ ऐसा भी नहीं हो सकता, अगर मैं बोलू I love my kids मैं अपने बच्चों से प्यार करता हूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि महीने में दो बार करता हूँ या दिन में दो बार करता हूँ, या रोज़ाना करता हूँ नहीं, क्योंकि इस तरह नहीं कह सकते ही क्योंकि यह हमारी feelings हैं यह हमारा एक feelings हैं जिसको हम इस तरीके से count नहीं कर सकते कि मैं रोज आना करता हूं अफते में दो बार करता हूं यह action नहीं है हमारा तो इसलिए हमने इसको feelings की अंदर डाला है तो क्या लिखा है I respect my parents तो यह क्या हो गया हमारे emotions में आ गया है feeling के अंदर emotions आ गया है I love my kids मैं अपने बच्चों से महबत करता हूं यह हमारे emotions आ गया है इसी तरह अगला sentence देखें like और dislikes भी आ जाते हैं for example I like you मैं तुम्हें पसंद करता हूं या I dislike you मैं तुम्हें पसंद नहीं करता तो इसी तरीके से like and dislike भी आ गया है अच्छा अब जो feeling का सबसे main part होता है important part होता है वो होता है want to और want to be यानि want to का मतलब मैं क्या चाहता हूं और want to be मैं क्या बनना चाहता हूं मैं क्या होना चाहता हूं यह जो sentence होते है want to और want to be वाले यह हमारी English speaking में बेतहाशा इस्तमाल होता है बहुत ज़्यादा frequently used होते हैं यह sentence for example I want to go there मैं वहाँ जाना चाहता हूं I want to call you मैं तुम्हें call करना चाहता हूं I want to talk to you मैं तुमसे बात करना चाहता हूं इस तरीके sentence और want to be जो होता है उसमें कैसे sentence बनते हैं I want to be a teacher मैं teacher बनना चाहता हूं और मेरा भाई जो है वो doctor बनना चाहता है तो मैं क्या कहूंगा I want to be a teacher and my brother wants to be a doctor मैं teacher बनना चाहता हूं और मेरा भाई जो है वो doctor बनना चाहता है तो ये want to वाले जो sentence होते हैं ये बहुत ज्यादा use होते हैं ये हमारी feelings के अंदर आते हैं तो आप समझ गए होंगे कि अभी मैंने आपको दो चीजे बनाई एक repeat action और एक feeling तो आप इसका फर्क जो हैं वो समझ गए होंगे कि क्यों हमने इस sentence को feeling के अंदर डाला जबके इसका formula जो था वो एक ही था subject वर्प की first form और object तो मैं समझते होंगे होंगे इसकी इलावा एक चीज़ हैं में रखिएगा जिस तरह हमने उधर जो है negative sentence बनाए थे इसी तरह इधर भी negative और interrogative do और does के समाल के साथ लगेंगे I want to go there मैं वहाँ जाना चाहता हूँ और मैं वहाँ नहीं जाना चाहता I do not want to go there क्या मैं वहाँ जाना चाहता हूँ do I want to go there और इसी तरह अगर subject में third person singular या कोई एक नाम आ जाएगा he, she, it या कोई एक नाम का समाल हो जाएगा तो does लग जाएगा For example, Ali wants to go there Ali वहाँ जाना चाहता है तो want के साथ as का समाल हो गया क्योंकि इदर want जो था वह वर्ब के तौर पे समाल हो रहा था Ali wants to go there Ali वहाँ नहीं जाना चाहता Ali does not want to go there क्या Ali वहाँ जाना चाहता है Does Ali want to go there तो यह इसी तरीके से do और does का समाल हुआ जिसतरा repeat action में हुआ था जब भी subject में third person singular या एक नाम आएगा तो does और जब इनके इलावा I, V, U, they या कोई दो नाम आएंगे तो do का समाल होगा लेकिन यह बात रखिएगा affirmative में नहीं negative या interrogative sentence में यह मैं बार बार इसलिए repeat कर रहा हूँ कि आपके जहन नशी हो जाए अब तीसरी चीज़ जो हम पढ़ेंगे इसी tense के अंदर आती है वो है states तो जैसे के मैं वीडियो के शुरू में बात कर रहा था के present simple के अंदर कुछ ऐसे sentences भी आते हैं जरूरी नहीं है जिनके आखिर में ता है ती है और ते है आता हो तो वो होते है state तो अगर state की बात किया है state का मतलब होता है condition हालत तो एक वीडियो मैं इस पे भी मना चुका हूँ जिसमें मैंने बताया है कि state verb और action verb में क्या फर्क होता है तो action verb जो अभी हम पर रहे हैं जैसे I offer prayer, I eat, pizza यह सब action verb थे यानि इसको perform करते हुए हमारी body जो होती है वो move होती है यानि body gesture से मदा लगा सकते हैं कि कौन क्या काम कर रहा है तो यह सारे जो होते है action verb होते हैं state जो होते हैं वो हमारी condition हमारी हालत को बयान करते हैं कि हम कौन हैं हमारे पास क्या है और हम कहां पर है अब state verb की बात की जाए तो हमारे पास इस tense के अंदर present simple tense के अंदर पांच state verb है is, am, are, has and have अच्छा अब state verb के अंदर हम जो है वो किन चीजों के बारे में बताते हैं हम बता सकते हैं position के बारे में हम बता सकते हैं illness, characteristics, relationship, occupation and existence के बारे में हम बात कर सकते हैं for example, पहला sentence हम देखते हैं के I have a car, मेरे पास एक गाड़ी है, I have a car, अब अगर इसका उर्दू में तरजमा किया जाए मेरे पास गाड़ी है, तो इसमें ता है तो आई नहीं, ती है, ते है, कुछ भी नहीं आया, मेरे पास एक गाड़ी है, तो इस sentence ने I have a car, इसने क्या शो किया, मेरा position शो किया, यानि मेरी मलकियत को शो कर दिया, कि मेरे पास क्या है, I have a car, I have a marker right now, for example, इसी तरह second sentence को हम अगर देखें तो इसमें लिखा है, he has a fever, यानि उसे बुखार है, उसे बुखार है, he has a fever, तो illness को भी शो कर दिया, यानि बिमारी को भी हमने straight के through बताया, इ राशिद की जो personality है, वो बहुत ही अच्छी है, तो हमने क्या किया, कि has और have की मदद से हमने characteristics को भी define कर दिया, for example, जैसे राशिद has a good personality, या हम किसी के बारे में बात करता है, he has a good communication skills, यानि उसकी communication skills जो है, वो बहुत ही अच्छी है, तो ये characteristics होती हैं, इसको भी हम has और have के हमने characteristics को define कर दिया, four sentences लेखते हैं, I have two siblings, मेरे दो भाई बहन है, I have two siblings and he has five siblings, मेरे दो भाई बहन हैं, और उसके चार या पांच भाई बहन हैं, तो has और have के से हमने मदद से क्या किया, हमने relationship को भी define कर दिया, कि मेरे दो भाई बहन हैं, इसी तरह five number पे लेखते हैं, he is a teacher, वो एक teacher है, तो हमने क्या किया, उनका occupation define कर दिया, for example मैं बोलूँ कि I am a doctor and he is a teacher, मैं doctor हूँ और वो teacher है, तो is MR के थिरू हमने क्या किया, कि हमने ये बता दिया, कि हम हैं कौम basically, तो occupation यानि जो हमारा पेशा है, वो हमने बता दिया, इसी तरह छटे sentence में हम देखते हैं, कि I am at home, मैं इस वक्त घर पर हूँ, या I am at institute, मैं अभी institute पर हूँ, तो इसने क्या किया, हमारी existence, हमारी मौजूदगी जो है, कि हम इस वक्त कहां पर हैं न, I am at home या I am at institute, उसको define कर दिया, describe कर दिया, तो हमारे पास present simple में ये 5 state verb थे, is, am, are, have and has, जिसकी मदद से हमने ये sentences बनाए, अब present simple tense के अंदर जो चौती चीज़े, वो हैं हमारे पास imperative sentences, students imperative में जो हम बात करते हैं, वो बात करते हैं, order की, advice की, suggestion की, या instruction की, यानि हम इन sentences में या तो किसी का order दे रहे होते हैं, या किसी को advice दे रहे होते हैं, suggestions दे रहे होते हैं, या ये देखें, इसमें क्या होता है, it is subjectless, ये जो sentence होते हैं, इसका कोई subject नहीं होता है, और इसका जो relation होता है, वो सिब second person जो होता है, उसके साथ होता है, यानि इसमें क्या होता है, कि कहने वाला कहता है, और समझने वाला जिसको कहा गया है, वो समझ जाता है, और वो action perform कर द इसकी तरफ में देखता हूं और बोलता हूं come here तो वो student उठेगा और मेरी तरफ आ जाएगा ना मैंने उसका नाम लिया और ना ही कोई और subject लगाया सिर्फ मैंने instruction pass की और वो उसने perform कर दिया इसी तरह तो इसमें क्या in sentences में क्या आता है for example go there come here इसी तरह कोई student बैठा हूँ है या कोई शक्स खड़ा हूँ है मैंने उसकी तरफ देखा और मैंने का go there तो वो उधर चला याएगा यानि मेरे body gesture से वंदा लगा रेगा कि मैंने किस से बात की है और वो उस action को perform कर देगा इसी तरह आप second sentence देख सकते हैं एक किलास चल रही है और teacher पढ़ा रहे हैं जैसे कि इस वक्त मैं पढ़ा रहा हूँ और यहाँ पे कोई बंदा बिहोश हो जाता है और वहाँ पे 10-12 student या 15 student एक किलास में बैठे वे और मैं एक instruction देता हूँ या advice समझ ले या suggestion समझ ले मैं बोलता हूँ take him to the hospital यानि जो बंदा गिर गिर गिया है उसको hospital लेके जाओ अब जैसी मैं यह instruction पास करूँगा वहाँ से हो सकता है 10 में से 2 लड़के उठें हो सकता है 5 student उड़ी हैं या पूरी किलास उड़ी है इस से मेरा तालुग नहीं मैंने का please take him to the hospital खुद ही perform कर देंगे इसी तरहां तीसरा जो sentence आप देख सकते हैं कि make me understand मुझे समझाओ यानि आप यकीनी बात है कि मुझे मेरी किसी से बात चल रही है या जैसे कि student भी teacher को कह देते हैं कि please make me understand मुझे समझाए मुझे समझ नहीं आया तो teacher खुद ही समझ जाएगा कि ये मुझे से कहा जा रहा है तो इस तरीकी के जो sentence होते हैं subject less होते हैं और इनका तालुख से second person से होता यानि जो first person बोलता है और second person उसे समझ जाता है तो ये सारे sentences जो होते हैं ये imperative कहलाते हैं और ये भी present simple के अंदर आते हैं पांचवा और last जो हमारे पास है present simple के अंदर वो है permanent situation अच्छा permanent situation permanent situation जैसे नाम से ही जाहिर हो रहा है कोई ऐसी चीज जो के permanent है यानि जो तबदील नहीं हो से तनी इन sentences में अक्सर universal truth भी आ जाते हैं यानि कोई ऐसे sentence जो अकर 100 साल या देर साल पीछे चले हैं जब भी वो उसी तरीके से बोला जाता था आज भी उसी तरीके से बोला जाता है और future में भी वो उसी तरीके से बोला जाएगा उसमें कोई changing नहीं हो सकती for example के number one पे लिखा हुआ है sun rises in the east and sets in the west सूरज जो है वो मश्रिक से निकलता है और मगरिब में डूपता है तो ये जुमला हमेशा से इसी तरीके से बोला जाता है कि सूरज मश्रिक से निकलता है मगरिब में डूपता है और इसी तरह जब तक अल्ला चाहेगा तो ये बोला जाएगा कि सूरज मश्रिक से निकलता है और मगरिम में डूपता है इसी तरह सैकंड सेंटेंस है जो जमीन है वो सूरज के गिर्द घूमती है ये भी उनिवर्सल टूथ है ये भी हमेशा से इस तरह बोला या रहा है और बोला जाता रहेगा सबको पता है कि 0 centigrade पे जो है वो जम जाता है बरब बन जाता है तो ये भी उनिवर्सल टूथ है ये सेंटेंस भी इसी तरीके से बोले आएगा चौथी एक्जेम्पल हम लेते हैं वाटर बॉयल सेट एड हंड्रेड सेल्सियस तो जो पानी है वो उसका जो बॉयल होता है बॉयल मोगा जो 100 सेंटीग्रेड पे 100 सेल्सियस पे वो बॉयल हो जाता है तो ये भी एक उनिवर्सल टूथ है तो इस तरह कि जितने सेंटेंसिज आते हैं जिसमें हम अपनी मरजी से कोई तबदीली नहीं कर सकते हैं permanent situation होती है उसमें universal truth भी आ जाते हैं तो वो आते हैं permanent situation के अंदर तो अब थोड़ा सा review कर लें हमने सबसे पहले जो पढ़ा वो पढ़ा repeated action उसके बार हमने पढ़ा feelings उसके बार हमने पढ़ा state फिर imperative और फिर permanent situation तो ये पांच चीज़े होती हैं जो के present simple tense के अंदर आती हैं तो मैंने कोशिश की कि इस tense को detail के साथ आपको पढ़ाया जाए और कोशिश की कि आपके समझ में आए उमीद है कि आपको समझ में आया होगा इस वीडियो को जो है बार बार आप देखें ताकि आपके समझ में यह सबसे important tense होता है यह बात मेरी हमेशा याद रखिएगा present simple tense मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल अगर अभी subscribe नहीं किया है तो प्लीज subscribe करें थैंक यू very much